Dileep tailors and boutique को सब्सक्राइब कीजिए इस रेड बटन को दबाकर और उसके बाद क्लिक कीजिए इस बेल आइकन पर ताकि हमारे हर एक लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे।
फ्रेंड्स, मैं हूं Rajan, आप देख रहे हैं Dileep Tailors एंड boutique. और फ्रेंड्स, आज के वीडियो में देखेंगे कि हम ब्लाउज की साइड फिटिंग कैसे करेंगे। लेकिन उससे पहले ये देखेंगे यहाँ पर आस्तीन है और इस आस्तीन पर मैं लेस लगाने के लिए पहले बता रहा हूँ, क्योंकि लेस लगाने में भी काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो गलती करते हैं। तो आज उसको देखेंगे कि यहाँ पे किस तरीके से हम लेस लगाएंगे। ध्यान देंगे यहाँ पर ये जो लेस है ये moti wala less है, एक साइड इसमें कॉर्नर पे पूरा मोतियाँ लगी हुई हैं। तो इन मोतियों के रहते हुए हम यहाँ पर सिलाई कैसे चलाएंगे, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ पे जानकारी होगी। तो इसमें सिलाई चलाने के लिए मैं आप लोगों को एक टिप्स दे रहा हूँ जो सबसे आसान है। कुछ लोग क्या करते हैं, यहाँ पर सुई धागे का इस्तेमाल करके सुई धागे से सिलाई करते हैं, लेकिन उसमें मेहनत ज़्यादा लगती है। तो इसके लिए आसान तरीका क्या होगा, चलिए जानते हैं। इसमें हमें मशीन के फुट को चेंज करना होगा, फुट मतलब प्लेजर को चेंज करना होगा।
फ्रेंड्स ये देखेंगे इसमें जो फुट लगा हुआ है ये एक नॉर्मल फुट है जो सभी लोग यूज़ करते हैं, लेकिन जब हमें लेस लगाना है तो हम इस सिंगल साइड वाले प्लेजर का यूज़ करेंगे। तो इसको लगाने के लिए हम इसको यहाँ से निकाल देते हैं। पेचकस के सहारे से आप इसे आसानी से निकाल सकते हैं। इस प्रकार से इस नट को ढीला करके यहाँ से इसको निकाल लें। ये निकल गया। ये देखेंगे फ्रेंड्स, ये जो फुट है ये लगा हुआ था, इसे हमने अभी निकाला, इसको अलग रख देते हैं। और ये है सिंगल साइड वाला फुट जिसमें एक ही तरफ इसमें प्लीजर जो है दिया हुआ है। तो ये आपको आसानी से किसी भी मशीन के शॉप पर मिल जाएगा, जहाँ से आपने मशीन ख़रीदा हुआ है या फिर आपके आसपास में कोई भी मशीन का शॉप है तो वहाँ से ये सिंगल साइड वाला प्लीज़र आपको मिल जाएगा। ये दोनों तरफ के लिए आते हैं, ये देख सकते हैं आप, ये दोनों तरफ के लिए अलग-अलग आते हैं। जिस साइड का हमें ज़रूरत होगा उस साइड का यूज करेंगे। तो यहाँ पर अभी देखते हैं कि हमें किस साइड का यूज करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम यूज़ करेंगे लेफ़्ट साइड का, because यहाँ पे आप देखेंगे कि राइट साइड में मोतियाँ लगी हुई हैं तो उधर जो है प्लीज़र नहीं चल सकता है, तो हम यूज़ करेंगे लेफ़्ट साइड वाला। तो लेफ़्ट साइड वाला यहाँ पे हम इसको फिट कर देते हैं। जिस तरीके से आप निकालेंगे सेम उसी तरीके से इसको फिट कर देना है। लेफ़्ट साइड वाला फिट करना है, राइट साइड इसमें खाली रहेगा। तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मशीन में क्या चेंजेस करने हैं। अब यहाँ पे हम नट टाइट कर लेते हैं। फिर इस लेस को लगाने के लिए मैं आप लोगों को कुछ टिप्स दे रहा हूँ।
फ्रेंड्स यहाँ पर लेस लगाने के लिए ध्यान देंगे, कभी भी आस्तीन पे पूरा पूरा लेस नहीं लगाया जाता है। कुछ लोग क्या करते हैं, पूरा लेस यहाँ पे लगा देते हैं। फ्रेंड्स आप लोगों को ध्यान होगा कि जब हम आस्तीन की कटिंग करते हैं तो गोलाई पे मार्जिन देते हैं डेढ़ इंच का, मतलब इसकी जो गोलाई है उससे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हम मार्जिन यहाँ पे रखते हैं सिलाई के लिए। तो लेस लगाने के लिए दोनों तरफ हम दो-दो इंच छोड़ देंगे।
दो इंच कम से कम यहाँ पे छोड़ देना है। ये इस प्रकार से छोड़ देंगे दो इंच, और इधर भी दो इंच छोड़ देना है। इसके क्या फ़ायदे हैं मैं ये आप लोगों को आगे बताऊंगा। अब हम यहाँ पर इस लेस को लगाएंगे। तो सिंगल साइड वाला जब प्लेजर हम यूज़ करेंगे, ये देख सकते हैं आप, तो यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम हमें नहीं आएगी लेस को फिट करने में। कॉर्नर को हल्का सा मोड़ लेना है, ये इस प्रकार से। मोड़ने के बाद ये जो दो इंच पे हमने निशान लगाया वहाँ से इस लेस को फिट करेंगे। बिल्कुल कॉर्नर से कभी भी लेस को फिट नहीं किया जाता, इस बात को आप लोग हमेशा ध्यान में रखेंगे। और उसके बाद इसे हम फिट कर लेते हैं दोनों आस्तीन पर लेस को। फिर मैं आगे आप लोगों को बताता हूँ। तो यहाँ पे इतना हम कट करके निकाल देंगे और यह इधर भी मोड़ देंगे ये इस प्रकार से, और इधर भी दो इंच छोड़ना है। अब ये तो हो गया उस कॉर्नर का जिस कॉर्नर पे मोतियाँ लगी हुई हैं, लेकिन अब बात करेंगे उस साइड की जिधर से हमें आस्तीन फिट करना होता है। तो ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि इस साइड में हमें आस्तीन को फिट करना है। पहले दोनों साइड हम ये जो सिंगल साइड वाला प्लेजर है इसका यूज़ करके वापस से पुराना प्लेजर लगाएंगे, फिर आगे का मैं प्रोसेस आप लोगों को बताऊंगा। इसको यहाँ पे हम लगा लेते हैं, फिर आगे देखेंगे। तो ये जो लेस है फ्रेंड्स,
मोती वाले साइड को हमने फिट किया और उसके बाद प्लेजर भी हमने इसमें चेंज कर दिया है। अब बात करेंगे इसको बाकी तरफ से फिट करने के लिए, तो ये हम अपने पुराने प्लेजर से कर सकते हैं।
तो यहाँ पे हम सिलाई अभी चलाएंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पर ध्यान देना है, ये जो नीचे वाला हिस्सा है जिस साइड में हमें आस्तीन को फिट करना होता है तो उधर हम इसको इस तरीके से मोड़ेंगे। मैं एक बार फिर से अच्छी तरीके से दिखाने का प्रयास करूँगा आप लोगों को।
तो ये देखेंगे यहाँ पर इसको मोड़ना है हमें, और इस तरीके से मोड़ेंगे कि जब हम इस आस्तीन की फिटिंग करें तो सिलाई लेस के ऊपर बिल्कुल नहीं चढ़नी चाहिए। इतना इसको उठा करके मोड़ना है। आस्तीन फिटिंग की जो सिलाई है लेस के ऊपर बिल्कुल नहीं चढ़नी चाहिए, इस बात का आप लोग हमेशा ध्यान रखेंगे। इस तरीके से जब आस्तीन पर लेस लगाएंगे तो किसी भी तरह की प्रॉब्लम आप लोगों को आस्तीन की फिटिंग में देखने को नहीं मिलेगी। आमतौर पर आजकल सभी ब्लाउज में आस्तीन में लेस आता है। इस कॉर्नर पे भी एक बार थोड़ा ध्यान से देखेंगे, इधर भी हमें कुछ इसी तरीके से इसको मोड़ देना है, ये इस तरीके से।
इसके बाद हम देखेंगे दूसरा आस्तीन। दूसरे आस्तीन के लिए भी यहाँ पर बता देते हैं ताकि आप लोगों को कभी भी कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इसको भी इसी तरीके से मोड़ लेना है। कितना मोड़ना है, जहाँ तक आस्तीन की जो फिटिंग की सिलाई आती है उतना मोड़ना है। यहाँ पर आप लोग देख करके अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि मैं क्या आप लोगों को समझाना चाहता हूँ और इसका बेनिफिट क्या होता है ये भी मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो इधर भी हमने मोड़ दिया और मोड़ने के बाद यहाँ पर लगा लेते हैं सिलाई।
तो ये दोनों आस्तीन तैयार हैं फ्रेंड्स। अब देखेंगे इसको लगाने के लिए।
तो फ्रेंड्स ये है वो ब्लाउज जिसमें हमें लगाना है आस्तीन को। तो यहाँ पर बात आती है कि कौन सा आस्तीन किस तरफ फिट होगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी है, यहाँ पर ध्यान देंगे। जिस तरीके से हमने ब्लाउज को रखा है, अपनी तरफ हम ब्लाउज को रखें, उसके बाद जो गहरा वाला पार्ट है वो राइट साइड में आएगा।
आस्तीन को हम बराबर रखते हैं सीधा, यहाँ पे सीधा रखा हुआ है आस्तीन, तो आप देखेंगे कि गहरा वाला जो पार्ट है वो राइट साइड में फिट होगा, ये इस प्रकार से। या फिर आप ये समझ सकते हैं कि गहरे पार्ट में गहरा वाला आस्तीन फिट होगा, ऊपर दोनों का गहरा है, ब्लाउज का भी और आस्तीन का भी, तो इसका हमें ध्यान रखना है। अब इसको फिट करने से पहले हम हल्का सा चेक करेंगे कि इसमें आर्म होल को छांटने वगैरह की आवश्यकता तो नहीं है। अगर छांटने की आवश्यकता होगी तो हमें इसको छांटना होगा। किस तरीके से आर्म होल को छांटा जाता है, ये इस प्रकार से हम छांटते हैं। यहाँ पे अभी इसको बराबर मिला रहे हैं, छांटने की आवश्यकता नहीं है हमें।
और साइड फिटिंग की सिलाई हमें सीधी चाहिए तो हम क्या करते हैं, ये हल्का सा हम ये जो साइड फिटिंग का साइड है इसको हल्का सा काट करके निकाल देना है। बस इतना काम करेंगे और ये काम हमें दोनों साइड करना है। तो इस साइड को भी हल्का सा देख लेते हैं। ये जो हिस्सा है ये इस प्रकार से पहले बराबर मिला लेंगे, जो बड़ा छोटा हो जाता है कभी-कभी सिलाई करते वक्त खिंचाव की वजह से, और उसके बाद सीधी सिलाई के लिए ये हल्का सा तिरछा कर देते हैं।
इतना करने के बाद अगर आप आस्तीन फिट करते हैं तो आपको कभी भी ब्लाउज में आर्म होल के नीचे, आस्तीन के नीचे जो फुलान वाली समस्या आती है कभी नहीं आएगी। इतना आप ध्यान रखेंगे। इतना काम करने के बाद आस्तीन की फिटिंग करिए और करके मुझे बताइए कि आपकी जो आर्म होल वाली प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुई कि नहीं हुई। अब इसमें हम फिट करेंगे पहले आस्तीन। आस्तीन फिट करने के बाद साइड फिटिंग करना है, तो ये ध्यान देंगे। यहाँ पर सेंटर को मिलाना है। आस्तीन का सेंटर जो हमेशा मैं कटिंग पे बताता हूँ कि आस्तीन का सेंटर हमें कट लगाना होता है, तो वो कट यहाँ पर लगा है। और शोल्डर का जो जॉइंट हमने किया है दोनों को मिला करके सिलाई लगानी है। अगर यहाँ पे फिटिंग करते हुए आस्तीन छोटा पड़ता है तो हल्का सा आस्तीन को खींचते हुए फिट करना है। हमेशा इस बात का ध्यान रखेंगे, थोड़ा बहुत छोटा पड़ जाता है तो हल्का सा इसको खींचते हुए फिट करना है। और पूरा बराबर नहीं आएगा तो भी इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है, जब आप इसको पलटा करके दूसरी सिलाई चलाएंगे तो वो बराबर आ जाएगा। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपको करनी है आस्तीन की फिटिंग। तो ये हमने आस्तीन को फिट कर दिया है, डबल सिलाई चला करके मजबूती के साथ हमने आस्तीन को कर लिया है यहाँ पे फिट। तो दूसरे साइड का भी आस्तीन सेम इसी तरीके से फिट करना है फ्रेंड्स। सेंटर को मिलाएंगे ये इस प्रकार से, सेंटर से ही सिलाई लगाना चालू करना है। और यहाँ पे ज़्यादा मार्जिन देते हुए सिलाई नहीं लगानी है, बिल्कुल कम मार्जिन पे सिलाई लगाएंगे, आधा इंच से ही सिलाई लगाना है। ज़्यादा दूरी से यहाँ पर सिलाई लगाने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं करेंगे। तो ये यहाँ पर आस्तीन को हमने दोनों साइड का फिट कर दिया है फ्रेंड्स। उसके बाद क्या करते हैं, हल्का सा इसको खींचना है। आस्तीन को फिट करके बराबर खींच करके क्रीज लगा लेंगे।
इसको खींचना कैसे है, ये इस तरीके से। इससे क्या होता है, आस्तीन बराबर बैठता है। और उसके बाद ये इस प्रकार से खींच लेंगे। फिर आगे मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पे बता देता हूँ कि ये जो लेस के लिए मैंने बताया था, ये जो लेस हम फिट करते हैं, तो जो तरीका मैंने अभी आस्तीन फिटिंग में बताया कि लेस को इस प्रकार से लगाएं, तो ये देख सकते हैं आप, जब हमने फिटिंग किया तो ये लेस बीच में नहीं आएगा। इस प्रकार से मोड़ देंगे तो पीछे का साइड भी देख लेते हैं, उधर भी नहीं आया है। इस तरफ भी देख सकते हैं, इधर भी लेस जो है हल्का सा दूरी पे ही है, सिलाई पे नहीं टकराना चाहिए, इसका आप लोग ध्यान रखेंगे। सिलाई पे टकराने से क्या होता है, आस्तीन में खिंचाव आता है।
और अगर आस्तीन में खिंचाव आया तो ब्लाउज की जो साइड फिटिंग है, ब्लाउज का जो फिटिंग है पूरी तरह से बिगड़ जाता है। इसलिए यहाँ पर ध्यान रखेंगे, आप लोग बहुत मेहनत करते हैं ब्लाउज की सिलाई करने के लिए, ब्लाउज की कटिंग करने के लिए, तो थोड़ा सा फिनिशिंग का भी यहाँ पर ध्यान रखना है। इस तरीके से करेंगे तो बेहतर रिज़ल्ट आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, कस्टमर्स भी खुश होंगे और आपको भी संतुष्टि होगी कि हमने एक अच्छा ब्लाउज बनाया है। काफ़ी ज़्यादा मैंने कमेंट्स पढ़े हैं कि साइड फिटिंग में उन्हें प्रॉब्लम आ रही है, आस्तीन की फिटिंग में प्रॉब्लम आ रही है, इसलिए मैंने आज का ये वीडियो बनाया। और एक वीडियो और है हमारे चैनल पर साइड फिटिंग से रिलेटेड, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं साइड फिटिंग करने के लिए, तो ये कोई ख़ास नहीं है, जो मेन काम था वो मैंने बताया आप लोगों को, फिर भी यहाँ पे थोड़ा सा साइड फिटिंग को देख लेते हैं।
तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये सीधी तरफ से ही एक जॉइंट सिलाई लगाना है हमें, बिल्कुल कॉर्नर से इस सिलाई को लगाएंगे, सीधी तरफ से सिलाई लगाते हैं। इसका रीज़न ये है कि अंदर का भाग भी इसमें अच्छा रहता है। यहाँ पे फिर अंदर आपको इंटरलॉक वगैरह करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, इसलिए यहाँ पर सीधी सिलाई हम लगाते हैं क्योंकि मार्जिन हमने पर्याप्त दिया है। अब क्या करेंगे, इसको पलटा करके हमें सिलाई लगा देना है। तो ये इस प्रकार से इसको पलटा लेना है। पलटाने के बाद अंदर से एक सिलाई हम इसमें लगा लेंगे।
यही सेम काम हमें दूसरे साइड भी करना है। पहले कॉर्नर से जॉइंट कर लेंगे और जॉइंट करने के बाद फिर एक सिलाई हम अंदर से इसमें लगाएंगे। इसके बाद लास्ट में हमें एक काम करना है फ्रेंड्स, जिस नाप का आपने ब्लाउज कटिंग किया है उसी नाप से यहाँ पर कर देंगे साइड फिटिंग। तो साइड फिटिंग करने के लिए हमें तीन नापों की आवश्यकता है, एक कमर, चेस्ट और आस्तीन की गोलाई। तो यहाँ पे कमर है 28 इंच का, तो 28 इंच के लिए हम निशान कैसे लगाएंगे ध्यान देंगे, ये एक चौथा हिस्सा रखना है, 7 इंच पर निशान लगाना है। और यहाँ पे एक और बात मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये जो आई वाली पट्टी है इसको छोड़ करके हम मेजरमेंट लेते हैं। आई वाली पट्टी को छोड़ करके 7 इंच नापेंगे और ब्लाउज का भी जब हम मेजरमेंट लेते हैं कटिंग करने के लिए तो ये आई वाली पट्टी छोड़कर ही मेजरमेंट लेते हैं।
अब बात करेंगे चेस्ट की, तो यहाँ पे ध्यान देंगे चेस्ट के लिए ये इस प्रकार से चौंतीस साइज का चेस्ट है तो निशान लगाएंगे साढ़े आठ इंच पर। जिस साइज़ से आपने कटिंग किया है उसी साइज़ पे निशान लगाएंगे। यहाँ पर मैं एग्जांपल के तौर पे जिस साइज़ का ब्लाउज है उसके लिए बता रहा हूँ। जैसे आस्तीन की गोलाई है यहाँ पर सवा छः इंच, तो सवा छः पर निशान लगा देंगे ये इस प्रकार से। तो उसके बाद देखेंगे इन तीनों निशानों को, तो पहले मैं यहाँ पर चौक से मिला देता हूँ ये इस प्रकार से। तो ये सिलाई बिल्कुल सीधी आएगी आप लोगों की, जो तरीका मैंने अभी बताया और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दिया है, उस वीडियो को भी आप लोग देखिए कि साइड फिटिंग की सिलाई हम सीधी कैसे लाएंगे। तो दोनों वीडियो देख करके आप लोगों को अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा कि ये जो साइड फिटिंग की सिलाई है हम सीधी कैसे ला सकते हैं। आज मैंने ज़्यादातर जो टिप्स दिया है वो आस्तीन के लिए दिया, और वो जो वीडियो है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है उसमें मैंने प्रॉपर साइड फिटिंग के लिए ही बताया है।
ठीक इसी तरीके से दूसरे साइड भी यही काम करना है, लेकिन इस बार ध्यान रखेंगे इधर जो हुक पट्टी लगी है इसको मिला करके मेजरमेंट लेना है, इसको छोड़ना नहीं है। तो यहाँ पे निशान लगाएंगे वापस से सात इंच पर, चेस्ट पे साढ़े आठ इंच पर। इस बार ध्यान रखेंगे हुक पट्टी को साथ में रखना है मेजरमेंट पे, छोड़ना नहीं है इसको। और उसके बाद जो है सवा छः इंच पे आस्तीन की गोलाई, और यहाँ पर भी एक बार फिर से देख लेंगे कि यहाँ पर जो सिलाई आएगी वो सीधी आएगी कि नहीं आएगी। तो बिल्कुल यहाँ पर भी सीधी सिलाई आएगी फ्रेंड्स। तो इसी सिलाई की लोग बात करते हैं कि साइड फिटिंग की जो सिलाई है वो सीधी नहीं आती है। तो इस तरीके से आप फार्मूला यूज़ कीजिए, बिल्कुल सीधी सिलाई आएगी। अब इस ब्लाउज को मैं सीधा करके दिखा देता हूँ कि आस्तीन में बिल्कुल भी इसमें सलवट खिंचाव कहीं पर भी नहीं आता है। तो ये इस प्रकार से आप आस्तीन की फिटिंग करेंगे। जो तरीका मैंने बताया लेस लगाने का, उसको ख़ास तौर से ध्यान रखना है। ये फार्मूला ही आप यूज करेंगे। और इधर से भी सामने से देख लेते हैं, बिल्कुल भी कहीं पर भी आस्तीन में खिंचाव नहीं रहता। अगर लेस सहित हम इसको फिट करते हैं, लेस के ऊपर से सिलाई चढ़ा देते हैं तो आस्तीन में खिंचाव आता है और ये बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है, इसको ध्यान में रखेंगे। मैं बार-बार आप लोगों को इस बात के लिए बता रहा हूँ। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगली वीडियो में मैं बताऊंगा कि जो लोग पहले साइड फिटिंग करते हैं उसके बाद आस्तीन की फिटिंग करते हैं तो वो लोग साइड फिटिंग किस प्रकार से करेंगे। वीडियो पसंद आया हो, लगा होगा आपको कि ये वीडियो आपके काम की है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।